नगर निकाय चुनाव के लिए क्या होगा आरक्षण का फॉर्मूला, तैयारियों में जुटा है हर सियासी दल। नमस्कार, आप देख रहे हैं Trigger Newz और मैं हूं आपके साथ चेष्टा चोपड़ा। नगर निकाय चुनाव की तारीखें जल्द ही घोषित होने वाली हैं, क्योंकि जिस आरक्षण के प्रस्ताव का इंतजार किया जा रहा था वह 48 जिलों के लिए जारी कर दिया गया है और माना जा रहा है कि बाकी बचे 27 जिलों में भी आरक्षण का फॉर्मूला 1 या 2 दिन के भीतर आ जाएगा। हालांकि अभी 17 नगर निगम के मेयर, 200 नगर पालिका के अध्यक्ष और 546 नगर पंचायतों के अध्यक्ष के चुनाव के लिए आरक्षण का क्या फॉर्मूला होगा यह फिलहाल तय नहीं हो पाया है। वहीं कांग्रेस साफ तौर पर दावा कर रही है कि इस बार निकाय चुनाव में वह पिछली बार से बेहतर परफॉर्म करेगी। उत्तर प्रदेश में शहर की सरकार चुनने का इंतजार हर कोई कर रहा है। सियासी दल हो, नेता हो या आम लोग, हर कोई इंतजार कर रहा है जल्द स्थानीय निकाय के चुनाव की तारीखों का ऐलान हो। दरअसल स्थानीय निकाय चुनाव के लिए सारी तैयारियां लगभग हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक आरक्षण का प्रस्ताव जारी नहीं हुआ था। लेकिन अब नगर पालिका विकास विभाग ने 48 जिलों के लिए वार्ड में आरक्षण का फॉर्मूला जारी कर दिया है और बाकी बचे 27 जिलों के आरक्षण का फॉर्मूला भी माना जा रहा है कि 1 या 2 दिन के भीतर आ जाएगा। इसकी आपत्ति दर्ज कराने के लिए एक हफ्ते का समय दिया गया है और माना जा रहा है कि यह समय पूरा होने के बाद राज्य निर्वाचन आयोग चुनाव की तारीखों का ऐलान करेगा। 10 या 12 दिसंबर के बीच चुनाव की तारीखों की घोषणा होने की संभावना है। स्थानीय निकाय चुनाव के लिए हर सियासी दल अपनी अपनी तैयारियों में जुटा है। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले इस निकाय चुनाव को एक semi-final के तौर पर देखा जा रहा है। कांग्रेस भी यह मान रही है कि यह चुनाव उसके लिए काफी अहम है और पार्टी की स्थिति को जानने के लिए इससे बेहतर अवसर नहीं मिल सकता। इसलिए कांग्रेस ने यह तय किया है कि इस बार मेयर, पार्षद, नगर पालिका अध्यक्ष, सदस्य, नगर पंचायत के अध्यक्ष और नगर पंचायत के सदस्य हर चुनाव अपने सिंबल पर लड़ाएंगे। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी का साफ तौर पर कहना है कि जब हम पानी निकाय चुनाव को अपने सिंबल पर लड़ेंगे तो हमें यह पता चलेगा कि हमारी क्या तैयारी है और हमारे सिंबल को कितना पसंद किया जा रहा है। वह यह भी कह रहे हैं कि 2017 से ज्यादा सीटें इस बार निकाय चुनाव में कांग्रेस जीतेगी। हालांकि अगर 2017 के आंकड़ों पर नजर डालें तो उत्तर प्रदेश में नगर निगम 16 थे, लेकिन कांग्रेस एक भी नगर निगम के मेयर की सीट नहीं जीत पाई थी। वहीं नगर निगम में सभासदों के पद पर कांग्रेस की जीत का केवल 8% था। वहीं नगर पालिका अध्यक्ष पद पर कांग्रेस के केवल 4% उम्मीदवार ही जीत पाए, जबकि नगर पंचायत अध्यक्ष पद पर कांग्रेस के 3% उम्मीदवार ही विजय हासिल कर पाए थे। वहीं नगर पंचायत में सदस्यों के पद पर कांग्रेस की जीत का प्रतिशत केवल 2% ही था। हालांकि 2017 में कांग्रेस के 5 विधायक थे, लेकिन इस बार उनकी संख्या घटकर 2 हो गई है। ऐसे में कांग्रेस के सामने 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले स्थानीय निकाय के चुनाव भी एक बड़ी चुनौती है। धन्यवाद। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Trigger Newz.